और दोस्तों क्या हल चाल हैं? अच्की इस वीडियो में आपको वाता हूंगा How to set full screen display याण कि इस mobile में navigation बटन हाइट करके साइट से back button और full screen display एक्टिवेट कैसे करें? साइट से back button या full screen set करने के लिए सबसे पहले आपको phone के settings में जाना होगा settings open करने के बाद यहां साज बार पे find करेंगे navigation अब इस instruction पर क्लिक करके सिधा system navigation में जा सकते हैं या तो phone settings open करने के बाद scroll card to a नीचे नीचे आईए इसके बाद home screen पे tap करेंगे यहां आपको system navigation settings देखने को मिल जाएगा बटन से full screen में बदलने के लिए इसके बाद device full screen में change हो जाएगे hide full screen indicator नीचे जो line दीक रहा है इस indicator line को आप hide कर सकते हैं इसके अलबा नीचे की तरप full screen display कैसे use करना है उसके उपर काई साई tutorial देखने को मिल जाएगा go to home screen swipe from the bottom quickly नीचे से अगर हम उपर जल्दी swipe करेंगे तो home screen पे चले जाएगा open recent swipe from the bottom and pause यानिकी नीचे से उपर swipe करके pause करना है पिए recent जो application अपने use किये थे वो चले आएगा go back swipe right from the edge अगर आपको side से back करना है तो left और right side से इस तरह से swipe करना होगा trigger apps action application यूज करते समाई उपर left side से अगर आप swipe करेंगे तो उस app का side menu open हो जाएगा switch between apps नीचे guest line को left और right side में swipe करके एक recent application से दूसरे application open कर सकते है तो दोस्तो इसी तरह से अब अपने phone पर full screen को use कर सकते है उम्मीद करते हूँ कि ए वीडियो आपके लिए बहुत हेलफूल था तो इस वीडियो को लाइक करके हमारा चैनल सबस्प्स्प्स करना ना भूले झाले तरह से